क्या चार महीने काफ़ी हैं CLAT PG 2024 के एग्जाम क्रैक करने के लिए? ये एक ऐसा सवाल है जो कई स्टूडेंट्स मुझसे पूछते हैं और इसका जो जवाब है ये जानने के लिए आपको ये वीडियो लास्ट तक देनी पड़ेगी, बिकॉज इसमें काफ़ी सारे फैक्टर्स, काफ़ी सारी बातें इन्वॉल्व है जो कि आपको पता होनी चाहिए ताकि आप अपनी प्रिपरेशन को अकॉर्डिंगली स्ट्रीमलाइन करके, पढ़ करके, समझ के कर पाओ। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से ये भी एक बात कहूंगा कि अगर आप इस बार CLAT PG एग्जाम की तैयारी कर रहे हो और आपको अगर हमारे हेल्प की जरूरत है, आपको लग रहा है कि चार महीने में मुझसे नहीं हो पाएगा, तो आप हमारा Champions Preparation Course ज्वाइन करने का डेफिनेटली सोच सकते हो, बिकॉज इस कोर्स के अंदर हम लोग केवल फोर एट नाइन नाइन में यहाँ पर आपको सारा सिलेबस, पूरा सिलेबस खत्म करवा के दे रहे हैं वीडियो लेक्चर फॉर्मेट में। उसके साथ में हम लोग यहाँ पे आपको mock paper seventy in total plus subject wise mock papers पूरे आपको दे रहे हैं, जो कि आपके लेटेस्ट पैटर्न के ऊपर है, जिसमें प्रॉपर आंसर्स दिए हुए हैं सारे के सारे सोल्यूशंस के साथ, इस चीज़ के एनालिसिस के साथ भी कि किस स्टूडेंट ने कितना स्कोर करा, आपके स्कोर के खिलाफ में क्या है, सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिलेंगी अलॉन्ग विद केस लॉज की सारे के सारे केस लॉज, लैंडमार्क, रीसेंट सब लोग हम लोग आपको करा के देंगे। तो एक ही जगह सारी चीज़ें कंसोलिडेटेड मैनर में आपको मिलेगा, आपको टेंशन फिर लेने की जरूरत नहीं है कि पढ़ाई मुझे कहाँ से करनी है। तो अगर आपको एनरोल करना है तो केवल फोर एट नाइन नाइन में आप एनरोल करने का सोच सकते हो। अपार्ट फ्रॉम दैट चलिए वीडियो को शुरू करते हैं कि क्या वो फैक्टर्स है, पहली बात जो कि इस टाइम बात को डिसाइड करवाते हैं कि आप ये चार महीने में एग्जाम क्रैक कर पाओगे या फिर नहीं। सबसे पहला फैक्टर है कि आपका गोल क्या है एग्जाम देने का, ठीक है। क्या आप यहाँ पे ये एग्जाम देना चाह रहे हो एक पीएसयू में वैकेंसी पाने के लिए, यहाँ पे जब निकलेगी उसके लिए, या फिर आप ये दे रहे हो जो एग्जाम है एनएलयू के अंदर कि आपको टीयर वन या tier two NLU top five top ten चाहिए उसके लिए दे रहे हो, या फिर आप ये एग्जाम जैग एंट्री के लिए दे रहे हो, इस पे डिपेंड करता है। दूसरा ये इस बात पे डिपेंड करता है कि आप हो कौन, हु आर यू। क्या आप एक ऐसे स्टूडेंट हो जो कि यहाँ पे ग्रेजुएट कर चुका है और आप यहाँ पे पिछले एक साल से तैयारी कर रहे हो बैक टू बैक, या फिर आप बैठे हुए थे, या फिर मान लो आप लिटिगेशन कर रहे थे या कुछ और कर रहे थे, या फिर आप एक ऐसे स्टूडेंट हो जो कि पिछले पाँच साल में अभी आपका चौथा साल खत्म हुआ है, पांचवा साल अभी शुरू हुआ है, अभी आप कॉलेज में हो और आपको कहीं ना कहीं टाइम की कहीं ना कहीं पॉजिटिव है, कमी है, बिकॉज आप कॉलेज भी अटेंड कर रहे हो, साथ में आप तैयारी कर रहे हो, वो भी एक मैटर करता है। या फिर मान लो आप एक वर्किंग प्रोफेशनल हो कि आप लिटिगेशन या फिर आप कहीं पे दूसरी जगह लॉ फॉर्म में काम करते हो और अपने करियर को एडवांस करने के लिए आप इस एग्जाम को कहीं ना कहीं देने का सोच रहे हो। और तीसरा पॉइंट ये है कि आपकी जो पढ़ाई है उसका स्टेटस क्या है, क्या आपकी जो पढ़ाई है वो पूरी हो चुकी है, यहाँ पे आपने फाउंडेशन सब्जेक्ट सारे के सारे कर लिए हैं, क्या आप बेसिकली अभी भी लटक रहे हो, दो तीन सब्जेक्ट बचे हैं या पूरा सिलेबस बचा है, या फिर ऐसा है कि आप अपनी पूरी पढ़ाई जो है वो कर चुके हो, you have completely done it, और अभी आप बेसिकली केस लॉज और बाकी चीज़ों को पढ़ने के लिए घूम रहे हो कि कहाँ से करना है, कैसे करना है। ये सारे फैक्टर्स कंसिडर करते हुए मैं एक एक करके आंसर करता हूँ कि चार महीने में क्या पॉसिबल है और क्या पॉसिबल नहीं है। सबसे पहले अगर आपका मान लो गोल है कि आपको पीएसयू क्रैक करना है, तो आप ये समझ लो कि एज अ ग्रेजुएट आप पीएसयू का क्रैक करने का सोच लो जहां पे आपकी जो पढ़ाई है वो पूरी हो चुकी है, देन डेफिनेटली चार महीना इज totally more than enough, आराम से आपका हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। अगर आप पीएसयू की तैयारी कर रहे हो और आपके फाउंडेशनल सब्जेक्ट की तैयारी अगर पूरी हो चुकी है तो डेफिनेटली क्रैक इट. आपको बस अपने जो एग्जाम के अंदर केस लॉज जो आते हैं उन पे अच्छे से फोकस करना है, लैंडमार्क और रिसेंट केसेस पे, और इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जो भी आप केस लॉज पढ़ो उसके प्रॉपर आप मॉक्स लगाओ। और एक बात का ध्यान और रखना कि आप अगर फॉलो कर रहे हो एक किताब को तो आप केवल उसी किताब को फॉलो करना, कहीं भटकना मत, बिकॉज आपको ऑनलाइन कई सोर्सेज मिलेंगे, कई यूट्यूब चैनल्स मिलेंगे जहाँ पे आपको अलग-अलग चीज़ें बताई जाएंगी, कहीं पे कुछ बताएंगे, कहीं पे कुछ बताएंगे, लेकिन आपको ये गलती नहीं करनी है कि आप मल्टीपल सोर्सेज पे रिलाई करो, कभी उसकी भी सुन रहे हो, कभी उसकी भी सुन रहे हो, कभी उसकी भी सुन रहे हो। आप केवल एक सोर्स की सुनो, चाहे मेरी चाहे किसी और उसकी, बस एक चीज़ को फॉलो करो, उसके ऊपर चलो। मॉक पेपर उसको लगाने का काम अपना परफेक्ट रखो। मॉक पेपर्स भी ऐसे होने चाहिए जो कि सारे साल के पेपर्स को कंसिडर कर रहे हैं, इसलिए मैं आपको रिकमेंड ये करूंगा कि आप Sambhav Law के जो मॉक पेपर्स हैं उसमें आप एनरोल करिए, बिकॉज हम लोग सारे मॉक पेपर सारे साल के यहाँ पे हम लोग आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, अलॉन्ग विद जो नया पैटर्न हमारे हिसाब से हो सकता है कि क्या उसमें चेंजेस है, कैसे हो सकता है, सारी चीज़ों को लग के प्रॉपर आंसर जो आपके होते हैं एक एक क्वेश्चन के देकर हम लोग बना रहे हैं मॉक पेपर्स को, तो आप उन्हीं में एनरोल करिए और कहीं जाने की आपको जरूरत नहीं है। फिर अगर आप दूसरे उसकी बात करते हो कि अगर आप मान लो टीयर वन या टीयर टू एनएलयू में एडमिशन लेने का सोच रहे हो और आप अगर एक ग्रेजुएट स्टूडेंट हो, ठीक, और आपके पास टाइम मान लो ठीक भी है, कम भी है, थोड़ा भी है, तो आपके लिए भी अभी पॉसिबिलिटी बिल्कुल है कि आप ये एग्जाम क्रैक कर सकते हो। इसलिए पॉसिबिलिटी है यहाँ पे बिकॉज दो महीने से लेके ढाई महीने is more than enough time जहाँ पे आप अपने सिलेबस को आराम से खत्म करके केस लॉज को पढ़ सकते हो और फिर अपना वो लगा के काम कर सकते हो, बिकॉज आपका जो स्कोर है आपको बस यहाँ पे 65 से लेके 70 तक लाना है, उसके ऊपर आपको नहीं जाना है, बिकॉज आपको आराम से इतने स्कोर के अंदर टीयर वन से लेके टीयर टू एनएलयू आराम से मिल जाएगा। और अगर आप पीएसयूज के लिए पॉइंट आउट कर रहे हो तो ऑब्वियसली आपको 85 प्लस स्कोर की यहाँ पे सीधे सीधे जरूरत पड़ती ही पड़ती है एनीवेज, ठीक है। फिर अगर हम लोग बात करते हैं जैग एंट्री वाले स्टूडेंट्स के लिए कि आपके लिए क्या ये टाइम इनफ है, तो उसका आंसर तो है बिल्कुल डेफिनेटली यस यस यस। अगर आप जैग एंट्री वाले स्टूडेंट हो तो आप डेफिनेटली ये एग्जाम आराम से क्रैक कर सकते हो। आपको यहाँ पे बेसिकली अगर आप दो महीने पहले भी शुरू करोगे तो भी आप ये एग्जाम क्रैक कर लोगे, बिकॉज आपको यहाँ पे जो स्कोर है वो थर्टी फाइव या थर्टी सिक्स के अराउंड भी अगर आप ले आ रहे हो ना, तो आराम से आपको कोई मतलब दिक्कत ऐसी नहीं आएगी कि जैग एंट्री में आपको रोक दिया जाएगा या आपको बुलाया नहीं जाएगा, यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं होगा। आराम से अपना पेपर दो, तैयारी करो विदाउट किसी झिझक या बिना किसी टेंशन के। फिर अगर मैं बात करता हूँ उन स्टूडेंट्स की जो कि यहाँ पे पीएसयू की तैयारी तो कर रहे हैं, लेकिन उनकी तैयारी के अंदर जो पूरा पोर्शन है फाउंडेशन सब्जेक्ट्स को पढ़ने का वो अभी तक हुआ नहीं है, वो अभी भी भटक रहे हैं कि भाई कैसे होगा क्या होगा, केस लॉज भी अभी उनको फिगर आउट करने क्या करना है, तो आपके लिए यहाँ पे चार महीने में तैयारी करना मुश्किल है। मैं कहूँगा बल्कि थोड़ा ज़्यादा मुश्किल है, काफ़ी तो नहीं कहूँगा पर हाँ ज़्यादा मुश्किल है, बिकॉज अगर आपने कुछ नहीं पढ़ा अब आप शुरू कर रहे हो तो आप ये समझ के चलो कि आपको अभी कम से कम पूरा सिलेबस खत्म करना है, उसके बाद आपको केस लॉज पढ़ने हैं, फिर आपको मॉक पेपर्स पे अच्छी कमांड और प्रैक्टिस बनानी है। टारगेट आपका 85 प्लस का है। तो वो स्टूडेंट जो कि पिछले एक साल से, डेढ़ साल से, दो साल से, ये जिसने जुडिशरी के अंदर बढ़िया परफॉर्म करा है, प्री मेंस निकाला है, या फिर जिसने जैग मतलब सॉरी CLAT PG आपका पहली क्रैक करा है, आप कहाँ उसके सामने स्टैंड करोगे? आप खुद सोचो। इट इज़ लिटरली इम्पॉसिबल कि चार महीने में आप पीएसयू के लिए बिना जीरो प्रिपरेशन के, कि आपको अभी आपने कुछ नहीं पढ़ा है, रिवीजन बिल्कुल नहीं करा है, अब आपको सब कुछ स्क्रैच से पढ़ना है, आप नहीं कर सकते। It is very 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 difficult, या समझ लीजिए। फिर अगर मैं बात करता हूँ कि आपने कुछ नहीं पढ़ा पर आपको टीयर वन के लिए यहाँ पे ट्राई करना है, एज I said बिल्कुल पॉसिबल है, चाहे आप एक ग्रेजुएट हो, चाहे आप एक वर्किंग प्रोफेशनल हो, लिटिगेशन कर रहा है, क्या कर रहा है, बस कोशिश ये होनी चाहिए कि कम से कम दिन में पाँच से लेके छः घंटा भैया अपना पढ़ाई करो, अपने आपको दिन भर के टारगेट्स दो कि आज मैं बैठा, आज मैंने इतना करा, इतना मैंने ये करा, और आपका जो प्लान होना चाहिए वो एक रॉ प्लान होना चाहिए। रॉ प्लान से मेरा क्या मतलब है? रॉ प्लान से मेरा मतलब ये है, ये नहीं है कि भाई आपने कह दिया कि पंद्रह दिन में ही कॉन्स्टिट्यूशन करना है या दस दिन में कॉन्स्टिट्यूशन करना है, दस ही दिन में करके मैं खत्म करूंगा, और नहीं करूंगा तो मैं अपने आप को घूसे मारूंगा कि मेरे से नहीं हुआ, देखो मैं कितना पथेटिक हूं, मैं कितना बेकार हूं, मैं पढ़ाई नहीं कर पाता, मेरे से डिसिप्लिन नहीं होता। रोने से काम नहीं चलता है, काम चलता है काम करने से। अगर आपका दस दिन में नहीं हुआ, पंद्रह दिन में नहीं हुआ, बीस दिन में करो, लेकिन सब्जेक्ट को खत्म करो, और अगर नहीं भी कर पाए तो निराश होने की जरूरत नहीं है, आगे बढ़ो, बिकॉज ये चार महीने हैं यही आपके सबसे इंपॉर्टेंट मोस्ट क्रूशियल टाइम है। इसमें आपका बात बनेगा या बात बिगड़ेगा। अगर आप यहाँ पे ब्रेकडाउन हो गए या फिर आपने आलस बरती या फिर आपने कुछ भी करा तो भूल जाओ कि आपको कोई भी अच्छा कॉलेज मिलने वाला है। फिर आपको फिर नहीं तो फिर अगर मिल भी गया ना तो फिर आप बैठे रहोगे कि सर वो अपना इस ये जो बात के राउंड्स होते हैं वैकेंसी वाले वेकेंट राउंड सीट्स में क्या उसमें मिलेगा नहीं मिलेगा, टेंशन में रहोगे, पैसा बर्बाद होगा, बाकी चीज़ें होंगी, क्या आपको वो सब चलना है? आपको वो सब नहीं करना चाहिए। सीधा सीधी बात है, जाओ एक रॉ प्लान बनाओ कि भाई चलो कॉन्स्टिट्यूशन है मेरा पाँच से लेकर दस दिन में हो जाना चाहिए, सीआरपीसी एविडेंस है, आईपीसी है, वो पाँच से दस दिन में हो जाना चाहिए। अब चाहे पाँच दिन लगे छः दिन लगे, पहले कॉन्स्टिट्यूशन के सब्जेक्ट को खत्म करो, खत्म करने के बाद अगले सब्जेक्ट पे जाओ, उसको खत्म करो, रिवीजन पे ध्यान दो, केस लॉस पे ध्यान दो, ऐसे चलो। अगर शेड्यूल सही से फॉलो नहीं हो रहा है तो प्लीज अपने आप को घूसे मारने मत बैठिए। और अगर मान लो आपको, और फिर अगर ऐसा है कि आपको मान लो हेल्प चाहिए कि आपके प्रिपरेशन बिल्कुल नहीं हो पाई, तो आप Sambhav Law में आइए, हमें ज्वाइन करिए। हमारे पास जो आपका मैंने पहले ही बताया Champions कोर्स है, बहुत ही बेहतरीन कोर्स है। इसमें हम लोगों ने आपको सारे सब्जेक्ट्स पढ़ा के रखे हुए हैं, सारे लेक्चर्स यहाँ पे पूरे पूरे हैं। जो फैकल्टी वो सारी की सारी एनएलयू से अपना क्वालिफाइड है, सबने CLAT PG का एग्जाम दिया है, सबने बढ़िया रैंक स्कोर करा, सब लोग वहाँ पे हम लोग top of the top best college से बिलोंग करते हैं। और साथ ही में मॉक पेपर्स और बाकी सारी चीज़ें अवेलेबल है वहाँ पे। एक एक चीज़ जो आप सोच सकते हो सारी की सारी हम लोगों ने करवा के रखी है, आपको अलग से भटकने की कहीं पर जरूरत नहीं है। तो अगर आपको लगता है तो आप डेफिनेटली एनरोल करिए। अपार्ट फ्रॉम दैट अगर मैं इसके आगे बात करूँ उन स्टूडेंट्स की जिन्होंने कुछ नहीं पढ़ा लेकिन अब उनको जैक के लिए तैयारी करनी तो आपको जैसे मैं कह दिया, आराम से तैयारी करो, टेंशन लेने की जरूरत नहीं, दो महीने भी करोगे हो जाएगा। बाकी उन स्टूडेंट्स के लिए जो अभी पीएसयू के लिए तैयारी कर रहे हैं, कुछ नहीं पढ़ा भैया, बहुत मुश्किल है हो पाना। उन स्टूडेंट्स के लिए जो वर्किंग प्रोफेशनल है, जिनके पास टाइम नहीं होता, तो अपने टाइम को थोड़ा सा डिवाइड करिए, प्रॉपरली देखिए कि कितना टाइम आप दे पा रहे हो, कितना नहीं दे पा रहे हो, और कम से कम पाँच से छः घंटा रोजाना पढ़ाई करिए और रॉ प्लान के साथ करिए। हो सकता है कभी छुट्टी मिले वर्क से, कभी ना मिले, कभी कुछ हो कभी कुछ हो, लेकिन आपको बस कोशिश करते रहना। जब तक एग्जाम में बैठोगे नहीं, कोशिश करोगे नहीं, तब तक आपको पता कैसे चलेगा कि आप किस मिट्टी के बने हो। That is the main point. Apart from that, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिए, उन फ्रेंड के साथ भी शेयर करिए जो कि यहाँ पे CLAT PG एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। Apart from that, I wish you the very very best of luck for your future success. Bye.